एक दिन एक शेर अपनी प्यास बुझाने के लिए नदी के किनारे गया, उसे वहाँ पर एक गधा देखा, शेर ने सोचा कि इस गधे को खाकर मैं अपनी भूख मिटा दूँगा, शेर गधे पर हमला करने ही वाला था, फिर गधे ने कहा, महाराज में आपका भोजन बनने के ये तयार हूँ, लेकिन मैंने सुना है कि जो जंगल के राजा होते हैं, ये भोजन करने से पहले प्रार्थना करते हैं, शेर प्रार्थना करने के लिए जैसे ही आँखें बंद करता है, गधा वहाँ से भाग जाता है, कहानी से सीख परिस्थिती, चाहे कैसी भी हो, हमें अभी भी डरना नहीं चाहिए, अगर आप मेरी बात से सहमत हो, तो वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में राइट टाइप करें,